This news sponsored by Print Mogo जहां आपको मिलता है all type corporate printing solution like T shirt printing mug printing sticker printing इत्यादि। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक को क्लिक करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobilenews 24 और मैं हूं नीरज कुमार और वक्त हो चुका है दिन भर के बड़ी खबरों की। और बड़ी खबरों में पहले नंबर पर है, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने एक बार फिर से जम्मू कश्मीर का राग अलापते हुए जम्मू कश्मीर के लोगों को कूटनीतिक, राजनीतिक और नैतिक सहयोग देते रहने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि पाकिस्तान की इस बयानबाजी ने एक बार फिर से कश्मीर में उनके दखल की दोगली नीति को उजागर कर दिया है। और बड़ी खबरों में दूसरे नंबर पर है, संसद में अपमानजनक हार की संभावना को देखते हुए ब्रिटिश प्रधानमंत्री थेरेसा मे ने यूरोपीय संघ के साथ बातचीत की ब्रेग्जिट योजना पर वोटिंग को स्थगित करने का ऐलान किया है। इसको लेकर पीएम ने कहा है कि अगर ब्रिटेन इस दिशा में आगे बढ़ा और मतदान किया तो डील को बड़े अंतर से खारिज कर दिया जाएगा। और बड़ी खबरों में तीसरे नंबर पर है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में निराशाजनक चुनावी परिणाम के बाद भाजपा हाईकमान अब इन तीनों ही राज्यों से शिवराज, वसुंधरा और रमन सिंह को किनारे करने जा रही है। सूत्रों की माने तो पार्टी आलाकमान पहले से ही इन तीनों को हटाने के मूड में था, लेकिन इन चुनाव नतीजों ने भाजपा हाईकमान को एक बड़ा मौका दे दिया है और अब इन लोगों को बोलने का भी कोई मौका नहीं रह जाएगा। और बड़ी खबरों में चौथे नंबर पर है, पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में भाजपा के निराश करने वाले प्रदर्शन को लेकर पुणे से भाजपा सांसद संजय काकड़े ने चुनाव में कमजोर स्थिति के लिए सरकार की वर्तमान नीतियों को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि उन्हें पहले से ही राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हार का अंदेशा था, लेकिन मध्य प्रदेश में भाजपा की बुरी हालत सोचने वाली बात है। और बड़ी खबरों में पांचवें नंबर पर है, रिजर्व बैंक के गवर्नर उर्जित पटेल के इस्तीफे के बाद उनके कार्यों की सराहना करते हुए नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि किसी भी एक व्यक्ति के जाने से आरबीआई के कामकाज पर कोई बुरा असर नहीं पड़ने वाला है। उन्होंने दावा किया कि केंद्रीय बैंक की संस्थागत क्षमताएं काफी मजबूत है और बाजार व अर्थव्यवस्था के लिए जो जरूरत पड़ेगी वह आरबीआई करेगा। और बड़ी खबरों में छठे नंबर पर है, हैदराबाद उच्च न्यायालय ने एक व्यवसायी सतीश बाबू सना की याचिका पर सीबीआई से मंगलवार को जवाब मांगा है। याचिका में सना ने रिश्वत संबंधी आरोपों में विशेष निदेशक राकेश अस्थाना के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी को रद्द करने से संबंधित एक मामले में अपना पक्ष रखने की अनुमति देने का अनुरोध किया था।
और बड़ी खबरों में सातवें नंबर पर है। आज से शुरू हो चुके संसद के शीतकालीन सत्र से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी दलों के सांसदों से शीतकालीन सत्र को लोकहित और देश हित में सार्थक बनाने की अपील करते हुए कहा कि लंबित विधायी एजेंडा पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करने और सारे अहम विषयों को नतीजे तक पहुँचाने के लिए वो काम करेंगे। और बड़ी खबरों में आठवें नंबर पर है। सर्वोच्च न्यायालय ने दुर्व्यवहार की शिकार महिलाओं की पहचान सार्वजनिक करने और उनके साथ होने वाले सामाजिक भेदभाव को लेकर कड़ी टिप्पणी करते हुए कहा कि केंद्र और राज्य सहित सभी केंद्र शासित राज्यों में पुनर्वास सेंटर बनाए जाने का निर्देश दिया। इसके साथ ही कोर्ट ने इन महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव को बेहद दुखद भी बताया। और बड़ी खबरों में नौवें नंबर पर है, मिजोरम विधानसभा चुनाव की तस्वीर साफ हो गई है, जहां एनएमएफ ने जबरदस्त बहुमत के साथ 10 साल बाद प्रदेश की सत्ता पर वापसी की है। आपको बता दें कि राज्य में एनएमएफ की ऐसी आंधी चली है कि Congress के मुख्यमंत्री पी ललथन हवला खुद दोनों जगहों से चुनाव हार गए हैं। आपको बता दें कि पी ललथन हवला चंफाई साउथ और सेरछिप दो जगह से चुनाव लड़ रहे थे और दोनों ही जगह पर बुरी तरह से हार गए हैं। और बड़ी खबरों में दसवें नंबर पर है, राजस्थान विधानसभा चुनाव में भी Congress जीत के करीब करीब पहुंच चुकी है और बहुमत से महज कुछ अंक ही वो दूर रह गई है और ऐसे में उसे बसपा के विधायकों के सपोर्ट की जरूरत होगी और इसी को देखते हुए बसपा प्रमुख मायावती ने अपने तमाम विधायकों को दिल्ली बुला लिया है, जबकि Congress में सीएम फेस को लेके मत्थापच्ची शुरू हो गई है और इस बीच सीएम के चेहरा माने जाने वाले अशोक गहलोत और सचिन पायलट ने एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एक स्वर में सीएम का फैसला राहुल गांधी पर छोड़ दिया है। और बड़ी खबरों में ग्यारहवें नंबर पर है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा में आज किसान खेत सड़क योजना नाम की एक योजना की शुरुआत की और इस योजना के तहत प्रदेश के गांवों में आगामी पांच वर्षों में चरणबद्ध तरीके से सड़कों का निर्माण खेत तक किया जाएगा। आपको बता दें कि इस योजना के तहत प्रदेश की प्रत्येक विधानसभा में 500 किलोमीटर के रास्तों को पक्का किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। और बड़ी खबरों में बारहवें नंबर पर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सोनिया गांधी को विधवा कहे जाने को लेकर हिमाचल प्रदेश युवा Congress ने कड़ा रोष जताते हुए शिमला में पीएम का पुतला फूका है और इस दौरान हिमाचल प्रदेश युवा Congress के अध्यक्ष मनीष ठाकुर ने पीएम मोदी पर सोनिया गांधी का अपमान करने का आरोप लगाते हुए कहा कि पीएम मोदी अपने पद की गरिमा भूल गए हैं और अभद्र टिप्पणियां करने पर उतर आए हैं।
और बड़ी खबरों में तेरहवें नंबर पर है। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के रिजल्ट लगातार आ रहे हैं, लेकिन अब यहाँ स्थिति साफ हो गई है कि Congress पार्टी पिछले पंद्रह साल बाद फिर से एक बार सत्ता में वापसी कर रही है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में Congress पार्टी को लगभग उनसठ सीटें मिल सकती है, जबकि प्रदेश में पंद्रह साल तक राज करने वाली भाजपा महज उनतीस सीटों पर सिमट सकती है और अन्य में बीएसपी और अजीत जोगी को मिलाकर नौ दस सीटें मिलने की संभावनाएं हैं। और बड़ी खबरों में चौदहवें नंबर पर है। राजस्थान विधानसभा चुनाव की मतगणना अभी भी जारी है और तस्वीर पूरी साफ होते दिख रही है। यहाँ Congress फुल मेजोरिटी के साथ सरकार बना सकती है, लेकिन उन्हें इसके लिए बीएसपी के सहारे और अन्य के सहारे की भी जरूरत पड़ सकती है। इन सब के बीच प्रदेश के निवर्तमान मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया झालरापाटन सीट से अपनी सीट बचाने में कामयाब रही। आपको बता दें कि प्रदेश में वसुंधरा राजे की सरकार के खिलाफ बनी जबरदस्त एंटी इनकम्बेंसी लहर ने भाजपा को हार के कगार पर खड़ा कर दिया। और बड़ी खबरों में पंद्रहवें नंबर पर है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के परिणाम लगभग आ चुके हैं, जिनमें से राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में लगभग Congress की सरकार बनना तय हो गया है, जबकि मिजोरम में एनएमएफ की फुल लहर दिखाई दी और वहां से Congress के मुख्यमंत्री भी हार गए। और अगर बात करें तेलंगाना के चंद्रशेखर राव सरकार की, तो चंद्रशेखर राव सरकार वहां एक बार फिर से फुल मेजोरिटी के साथ सत्ता में आने जा रही है। वैसे राजस्थान और मध्य प्रदेश में Congress पार्टी को सरकार बनाने के लिए बीएसपी और अदर के सहारे की जरूरत पड़ सकती है, क्योंकि फुल मेजोरिटी का जो आंकड़ा है वो Congress पार नहीं कर पा रही है। आपको बता दें कि राजस्थान में फुल मेजोरिटी के लिए 100 सीटें चाहिए और Congress पार्टी को लगभग 100 सीटें ही मिलती हुई दिख रही है, जबकि मध्य प्रदेश में फुल मेजोरिटी के लिए 116 सीटें चाहिए और Congress पार्टी को यहां से अभी 115 सीटें मिलते हुए दिखाई जा रही है। ऐसे में दोनों ही जगहों पर बसपा उनके लिए रामबाण का काम कर सकती है। और बड़ी खबरों में सोलहवें नंबर पर है। रिजर्व बैंक के गवर्नर उर्जित पटेल द्वारा अपने पद से इस्तीफा देने और विधानसभा चुनाव के परिणामों में भाजपा के गिरते ग्राफ को देखते हुए शेयर बाजार का सूचकांक भूतल पर आ गया है और इन चुनावों के परिणाम के कारण बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के 31 शेयर सूचकांक सेंसेक्स 375.59 अंक यानी कि 1.07 परसेंट टूटकर चौंतीस हजार पाँच सौ चौरासी पॉइंट तेरह पर पहुंच गया। वहीं 50 शेयरों वाला नेशनल स्टॉक एक्सचेंज भी एक सौ अड़तीस पॉइंट चार शून्य यानी कि 1.32 परसेंट टूटकर दस हजार तीन सौ पचास पॉइंट पाँच पर बंद हुआ। और बड़ी खबरों में सत्रहवें नंबर पर है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजों के मद्देनजर दिल्ली में आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने 2019 लोकसभा चुनाव की तैयारी के लिए राजधानी दिल्ली में अहम बैठक बुलाई है और इस दौरान आम आदमी पार्टी लोकसभा चुनाव अभियान के दूसरे चरण की घोषणा कर सकते हैं और आगे की रणनीति पर भी चर्चा करेंगे।
और बड़ी खबरों में अठारहवें नंबर पर है। पाँच राज्यों के चुनाव परिणाम के बीच Congress के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आज़ाद ने मोदी सरकार पर कड़ा हमला करते हुए दावा किया कि केंद्र एवं राज्यों की भाजपा सरकारों के खिलाफ जनता में निराशा है। उन्होंने कहा कि अभी भी समय है, सरकार चाहे तो जनता की बात कर सकती है। इस बीच Congress के ही वरिष्ठ नेता वी के हरिप्रसाद ने भी पीएम मोदी और अमित शाह पर तंज कसा और उन्होंने कहा, यह छप्पन इंच के सीने वाले नेता के अहंकार और नकली चाणक्य के अहंकार को थप्पड़ है। और बड़ी खबरों में 19वें नंबर पर है। आरबीआई गवर्नर उर्जित पटेल के इस्तीफे के बाद आज देर रात तक नए गवर्नर के नामों की घोषणा हो सकती है। इस संबंध में वित्त सचिव अजय नारायण झा ने यह जानकारी देते हुए कहा कि नए गवर्नर के पद का नाम आज देर रात तक जारी किया जाएगा। और बड़ी खबरों में 20वें नंबर पर है। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और बिहार में कृषि मंत्री प्रेम कुमार ने राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के सुप्रीमो उपेंद्र कुशवाहा के इस्तीफे को लेकर बड़ा बयान देते हुए कहा कि भाजपा चाहती है कि उपेंद्र कुशवाहा भाजपा में बने रहें, लेकिन यह कुशवाहा पर निर्भर करता है कि वो क्या करते हैं। और बड़ी खबरों में इक्कीसवें नंबर पर है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव नतीजों के बीच 2019 लोकसभा चुनाव में महागठबंधन की तरफ़ इशारा करते हुए भाजपा पर तंज कसा और कहा कि जब एक और एक मिलकर बनते हैं ग्यारह, तब बड़े बड़ों का सत्ता हो जाती है नौ दो ग्यारह। और बड़ी खबरों में 22वें नंबर पर है। विधानसभा चुनाव के परिणामों के बहाने एनसीपी के मुख्य प्रवक्ता नवाब मलिक ने भाजपा की हार के लिए पीएम मोदी की जन विरोधी और किसान विरोधी नीतियों को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि विपक्ष के पाँच ज़ीरो से क्लीन स्वीप ने 2019 में bjp की विदाई के संकेत दे दिए हैं। और बड़ी खबरों में तेईसवें नंबर पर है। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में पंद्रह साल बाद बड़ा उलटफेर करते हुए Congress ने भाजपा की रमन सिंह सरकार को मात देकर छत्तीसगढ़ में Congress ने अपना दबदबा कायम कर लिया है। और बड़ी खबरों में 24वें नंबर पर है। रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया के गवर्नर उर्जित पटेल के इस्तीफे के बाद लंदन के एसमोर ग्रुप के रिसर्च हेड जे डेन ने भारत में वित्तीय अनुशासन को लेकर बड़ा बयान देते हुए रिज़र्व बैंक की कोशिशों को सही ठहराया है। आपको बता दें कि एसमोर कंपनी के हेड ने पटेल के जाने से आरबीआई के कमज़ोर पड़ने का दावा किया है। और बड़ी खबरों में 25वें नंबर पर है। प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री और स्तंभकार सुरजीत भल्ला ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आर्थिक सलाहकार परिषद की पार्ट टाइम सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। इसको लेकर सोशल मीडिया के ज़रिए उन्होंने जानकारी देते हुए कहा कि उन्होंने पीएमई ईएएस की पार्ट टाइम सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि उन्होंने ऐसा क्यों किया, इसको लेकर अभी कुछ पता नहीं चला है। और बड़ी खबरों में 26वें नंबर पर है, मछली खाना सेहत के लिए ज्यादा फायदेमंद होता है। इतना ही नहीं, मछली का तेल भी शरीर के लिए अच्छा होता है। मछली का तेल खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। लेकिन मछली के तेल को लेकर हाल ही में किए गए एक शोध में दावा किया गया है कि मछली का तेल सर्जरी के दौरान होने वाली ब्लीडिंग को रोकने में काफी मददगार होती है। शोध में यह भी कहा गया है कि इसमें पाए जाने वाले ओमेगा थ्री फैटी एसिड रक्तस्राव को कम करने में मदद करता है। और बड़ी खबरों में 27वें नंबर पर उन लोगों के लिए अच्छी खबर जो सरकारी नौकरी ढूंढ रहे हैं। हरियाणा पोस्टल सर्कल की ओर से ग्रामीण डाक सेवा के छह सौ बिरासी पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इच्छुक उम्मीदवार 2 जनवरी तक ऑफिशियल वेबसाइट www.indiapost.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और बड़ी खबरों में 28वें नंबर पर है, आईसीसी की ओर से जारी ताजा टेस्ट रैंकिंग में भारतीय कप्तान विराट कोहली ने आईसीसी की बल्लेबाजों की विश्व रैंकिंग में अपना नंबर एक स्थान पर बरकरार रखा हुआ है। इसके साथ हुई टीम इंडिया की नई दीवार चेतेश्वर पुजारा भी शीर्ष पांच में शामिल हो गए हैं, जबकि गेंदबाजों में जसप्रीत बुमराह अपने कैरियर की सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग हासिल करने में सफल रहे हैं। और बड़ी खबरों में उनतीसवें नंबर पर है, शाहरुख खान के साथ अपनी फिल्म जीरो के प्रमोशन में जुटी अभिनेत्री कैटरीना कैफ ने शाहरुख खान के साथ अपने अनुभवों को साझा करते हुए कहा कि छह साल पहले जब वह शाहरुख खान के साथ जब तक है जान शूट कर रही थी, तब वह शाहरुख खान से बेहद डरी डरी सी रहती थी, लेकिन इन छह सालों में उनका डर खत्म हो गया है। और बड़ी खबरों में तीसवें नंबर पर है, रजनीकांत और अक्षय कुमार की फिल्म 2.0 ने दुनिया भर से 620 करोड़ से अधिक का कलेक्शन कर लिया है और यह फिल्म अब भी नए रिकॉर्ड बनाते ही जा रहे हैं। आपको बता दें कि 2.0 ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर भी हिंदी वर्जन में अब तक 170 करोड़ 50 लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया है। तो ये थी आज दिन भर की बड़ी खबरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है, घंटी है, उसे भी दबा दीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सकें अपडेट।